नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। हम लोग आज इतिहास के क्लासेस में बात करेंगे सामाजिक और धार्मिक सुधार के बारे में, जो भारत का सामाजिक और धार्मिक सुधार है, जिसमें हम राजा राम मोहन राय से लेकर के ज्योतिबा फूले तक सबके ऊपर में आज हम बात करने वाले हैं। और आप जानते हैं कि एग्जाम का क्वेश्चन यहाँ से पूछे जाते हैं, तो आप लोग अपने कॉपी पेन को तैयार रखिए। जो एक्स्ट्रा बातें होंगी वो अपने कॉपी पेन में रखेंगे, जो नोट्स बना रहे हैं हमारे साथ वो नोट्स भी बना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। हाँ, आपको P D F Hindi English दोनों में मिल जाएगा, ये बात आप ध्यान में रखिएगा। और दोनों हिंदी इंग्लिश दोनों में लिखा हुआ भी है, तो इसको भी कोई दिक्कत नहीं होगा, क्योंकि हिंदी इंग्लिश को लेकर के थोड़ा सा दिक्कत हो रहा है। एक चीज़ और, आप लोग एप्लीकेशन जो है ना, Competition Community का एप्लीकेशन डाउनलोड कर लीजिएगा, जिसको ऐप आप लोग बोलते हैं छोटे भाषा में। तो ऐप डाउनलोड करने से क्या होगा कि आप वहां पे P D F को डाउनलोड कर सकते हैं। अगर ऐप डाउनलोड नहीं करेंगे तो P D F डाउनलोड करने में आपको मुश्किल का सामना करना पड़ेगा, ठीक है। चलिए अब हम लोग बात करते हैं socio econo socio religious reform, यानी कि सामाजिक और हम लोग किसके बारे में बात कर रहे हैं, सामाजिक और धार्मिक सुधार के बारे में बात करेंगे यहाँ पे, सामाजिक और धार्मिक सुधार। तो हमारे टॉपिक का नाम ही है सामाजिक और धार्मिक सुधार। सामाजिक होना चाहिए और और धार्मिक सुधार। देखिए, जिस समय हम गुलाम थे ना, पूरी कहानी को अच्छे तरीके से समझिए, फिर हम चीज़ों को लेकर के चलेंगे तो आपको एक कंसेप्ट दिमाग में चले जाएगा, ठीक है। जिस समय हम गुलाम थे, जब हमारी गुलामी का पूरा का पूरा दौर चल रहा था, तो उस समय हमारे देश में, हालांकि वो चीज़ें आज भी मौजूद है, अंधविश्वास बहुत ज़्यादा था। आज भी हमारे यहाँ अंधविश्वास मौजूद है, जिसको तार तर्क के ऊपर में नहीं कसा जा सकता है। वैसे बहुत सारे प्रैक्टिसेस हमारे समाज में चल रहे हैं, मैं सारे समाज की बात कर रहा हूँ इसमें, चाहे अपने देश में कोई भी धर्म से जुड़े हुए हो। तो जो एक इलॉजिकल प्रैक्टिसेस हमारे देश में चल रहे थे, जिसको अतार्किक जो चीज़ें हम लोग कर रहे थे, उसके खिलाफ में बहुत सारे लोग खड़े हुए। जैसे विधवा विवाह के खिलाफ में ईश्वरचंद विद्यासागर जैसे लोग खड़े हुए, सती प्रथा के खिलाफ में राजा राम मोहन राय जैसे लोग खड़े हुए। उसी तरीके से दलितों के उत्थान के लिए या फिर उनके लिए अंबेडकर जी, ज्योतिबा फूले, महात्मा गांधी, ये सारे लोग खड़े हुए। तो हर अलग अलग प्रैक्टिसेस को लेकर के और गलत प्रैक्टिसेस को लेकर के जो लोग खड़े हुए, उसके बारे में हम आज पढ़ेंगे और उस रिफॉर्म के बारे में आज पढ़ेंगे। सारे समाज से हम लेकर के रिफॉर्म करेंगे, ठीक है। चलिए, ये इसमें हम सबसे पहले बात करते हैं राजा राम मोहन राय का, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट होता है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, और हमारे देश के लिए भी राजा राम मोहन राय सबसे इंपॉर्टेंट हो जाते हैं पढ़ने के लिए। राजा राम मोहन राय को आधुनिक भारत का पिता कहा जाता है। ये राजा राम मोहन राय है हमारे, इसको आप अच्छे तरीके से देख लीजिए, इनको सॉरी इनको आप अच्छे तरीके से देख लीजिए, ये राजा राम मोहन राय है। इनको राजा नाम तो इनका राम मोहन राय है, राजा की उपाधि इनको अकबर द्वितीय ने दिया था। ये बात मैंने सबसे नीचे लिखा है, तो ये बात ध्यान रखिएगा, ऊपर नीचे से कोई मतलब नहीं है, जो संदर्भ में चीजें आ रही है उसको मैं बता रहा हूं। अकबर द्वितीय ने इनको राजा की उपाधि दिया था, अकबर द्वितीय ने। ये बात आप ध्यान रखिएगा कि इनको अकबर द्वितीय ने राजा की उपाधि दिया था। कैसे दिया था वो सारा कहानी हम आपको बताएंगे, लेकिन अब राजा राम मोहन राय से हम एक बार आगे बढ़ते हैं। देखिए, राजा राम मोहन राय को भारतीय जो आधुनिक भारत है उसके पिता कहे जाते हैं, या भारतीय पत्रकारिता के पितर पिता कहा जाते हैं, या भारतीय पुनर्जागरण के पिता कहा जाते हैं। यानी यानी कि ये अग्रणी लोग थे भारत में सोशियो रिलीजियस रिफॉर्म को लेकर के, सामाजिक और धार्मिक सुधार को लेकर के ये सबसे अग्रणी लोग थे। ठीक है, मैं इनके बारे में कुछ कुछ बातें बताता हूं और फिर कुछ चीज़ों को हम लेकर के आगे बढ़ेंगे। ये हमारे राजा राम मोहन राय, आपने तस्वीरें देखा। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं इनके कुछ किताब का, जो एग्जाम का क्वेश्चन बन जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट है, वो है एकेश्वरवादियों को उपहार, यानी गिफ्ट टू मोनोथेसिस। एकेश्वरवादी, ये एकेश्वरवादी थे। ठीक है, एक बात ध्यान रखिएगा कि राजा राम मोहन राय पढ़ने के लिए विदेश गए थे और वहां से विदेशी संस्कृति के प्रति इनका प्रभाव था, लेकिन इनका एक बहुत प्रमुख कथन है, वो ये है कि हम विदेशी संस्कृति को अपने यहाँ रखते हैं, यानी कि हम उसको एक्सेप्ट करते हैं, लेकिन उसके जगह पे हम अपनी संस्कृति को भूल जाए, इसके लिए हम एक्सेप्ट नहीं करते हैं कि हमारे संस्कृति में सुधार हो, ये जरूरी है कि हम विदेशी संस्कृति की अच्छी चीज़ों को अपने यहाँ समाहित कर ले। ये बात इनका कथन है। ये कहते हैं कि हम अपने घर के खिड़की विदेशी संस्कृति के लिए खुले रखना चाहते हैं, दरवाज़ा नहीं खोले हैं, खिड़की खोले हैं, यानी कि उतना ही चीज़ हमें चाहिए जितना हमारे लिए ज़रूरत है, हम हर चीज़ को नहीं अपना सकते हैं, ऐसा राजा राम मोहन राय का मानना था। तो एकेश्वरवादियों को उपहार, इन्होंने कहा था कि एकेश्वरवादी एक किताब लिखा था, उनके उपहार की बात यहाँ पे करते हैं। उसके बाद precepts of Jesus, precept of Jesus, ये भी क्वेश्चन एग्जाम का बना है, ये भी किताब ये लिखते हैं, तो ये भी इंपॉर्टेंट है। और यहाँ पे ध्यान रखिएगा ये भी जो है ना क्या है, इंपॉर्टेंट है, दोनों किताब का नाम। उसके बाद इनके पत्रिका है संवाद कौमुदी, कितने बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा है, ये भी इंपॉर्टेंट है। अठारह सौ इक्कीस में ये पत्रिका संवाद कौमुदी इनके मैगजीन का नाम है, पत्रिका का नाम है। चलिए, जब ये भारत आया और भारत की स्थिति को देखना शुरू किए तो इन्होंने भारत में सुधार यानी कि धार्मिक और सामाजिक सुधार को लेके लेकर के प्रयत्न करना शुरू कर दिए। और उसी प्रयत्न का नतीजा था जो दो सभा आपके सामने में दिखाई पड़ता है, जो दोनों एग्जाम का क्वेश्चन बन जाते हैं। एक है आपको दिखाई पड़ता है आत्मीय सभा, एस्टेब्लिशमेंट ऑफ आत्मीय सभा अठारह सौ पंद्रह। और the very important जिसको लेकर के ये सबसे ज़्यादा जाने जाते हैं वी वी आई, वो है आपका ब्रह्म समाज। इनका जो ब्रह्म समाज था वो अठारह सौ अट्ठाईस में, ये क्वेश्चन एग्जाम का बन जाता है, कहीं कहीं अठारह सौ उनतीस भी लिखा हुआ मिल जाएगा, तो चिंता नहीं कीजिएगा। ब्रह्म समाज का स्थापना किया था राजा राम मोहन राय ने, ब्रह्म समाज, इसके लिए ये बहुत ज़्यादा जाने जाते हैं। ये हमारे राजा राम मोहन राय है। और सती प्रथा की समाप्ति अठारह सौ उनतीस में, ये इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। तो ये जितना भी मैंने बताया है सारे एग्जाम में क्वेश्चन कभी ना कभी कभी ना कभी आए हैं, इसलिए प्लीज़ नोट्स तो आपको मिल जाएगा जिसको आप PDF बोलते हैं, लेकिन आपका कॉपी और पेन पे अगर चलते रहे तो भी ज़्यादा बेहतर है। चलिए ठीक है। डेविड हेयर एक घड़ी निर्माता थे या घड़ी विक्रेता थे, जो भी कह लीजिए, जिसको घड़ी साज बोलते हैं, ऐसा किताबों में लिखा हुआ है। तो डेविड हेयर के सहयोग से कलकत्ता में हिंदू कॉलेज की स्थापना किया। और ये भी एग्जाम का क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है कि कलकत्ता में हिंदू कॉलेज की स्थापना किसने किया? राजा राम मोहन राय साहब ने किया कलकत्ता में हिंदू कॉलेज की स्थापना। चलिए ठीक है। इनकी मृत्यु कहाँ होती है? ब्रिस्टल इंग्लैंड में। यह भी क्वेश्चन एग्जाम में बना है, अठारह सौ तैंतीस में ब्रिस्टल इंग्लैंड में इनकी मृत्यु हो जाती है। चलिए, ये बात तो मैंने पहले बताया, आधुनिक भारत के पिता, भारतीय पुनर्जागरण के पिता, पत्रकारिता के अग्रदूत, ये सारी बातें मैंने पहले कह दिया। अब जरा आपको थोड़ा सा और कहानी राजा राम मोहन राय जी के बारे में बताता हूँ। दरअसल राजा राम मोहन राय जी विदे पढ़े लिखे इंसान थे और इंग्लैंड से पढ़ के आए थे, विद्वान लोग थे, लेकिन कहीं ना कहीं भारतीय संस्कृति से उनका बहुत ज़्यादा प्रभाव था और विदेशी संस्कृति के कुछ अच्छी चीज़ें वो भारत में लेके आना चाहते थे, जिसमें एकेश्वरवादी जैसे लोग, जैसे एकेश्वरवादी जैसे एक विचार, या फिर सती प्रथा के खिलाफ में विचार, या जो महिलाओं के उत्थान को लेकर के बात है, ये सारा जो है ना हमारे राजा राम मोहन राय जी इनके मन में पूरा चल रहा था समाज को लेकर के। अच्छा, सती प्रथा को लेकर के इनके मन में सबसे ज़्यादा द्वेष और मन में रोष था, द्वेष नहीं रोष किस लिए था, क्योंकि इनकी भाभी शायद सती हुई थी, भाभी सती हुई थी और और इससे इनको बहुत ज़्यादा दुख था राजा राम मोहन राय जी को। तो राजा राम मोहन राय जी जो जितने भी अंधविश्वास थे उसको लेकर के प्रहार करना शुरू करते हैं समाज में। तो इनकी माँ इनको घर से बाहर निकाल देती है, क्योंकि इनकी माँ का मानना था कि तुम जो है ना, या इनके पिता का मानना था कि तुम जो है ना वो धर्म विरुद्ध बात करता है, तुम हमारे घर में रहने लायक नहीं है, तो इनको घर से बाहर निकाल दिया था। इनसे कोई इनको फर्क नहीं पड़ा, जो इनका काम था वो करते रहे और काम करने का नतीजा ये निकला हमारे सामने में कि हमें सती प्रथा जो आज के डेट में हम नहीं दिखाई पड़ता है, बहुत लोग तो सुने भी नहीं होंगे, उनका एवोल्यूशन हो जाता है। हाँ, उस समय लॉर्ड बेंटिंक, जिसके बारे में हमने बात किया था कि लॉर्ड बेंटिंक जो है ना सती प्रथा को हटाने में बहुत ज़्यादा योगदान देते हैं, लेकिन राजा राम मोहन राय लॉर्ड बेंटिंक को पर्सनली चिट्ठी भी लिखते हैं, मिलते भी हैं और बहुत ज़्यादा इसको लेकर के जागरूकता भी फैलाते हैं। ये राजा राम मोहन राय जी थे। एक दूसरा पॉइंट राजा राम मोहन राय जी के बारे में क्या है कि महिलाओं के उत्थान के लिए बहुत सारा काम किया, कॉलेज खोला, हिंदू कॉलेज खोला कलकत्ते में। ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है राजा राम मोहन राय जी के बारे में, आप समझिएगा इनको। दूसरी बात यहाँ पे राजा राम मोहन राय जी के बारे में बताता हूँ कि जब मुगल सम्राट कमजोर थे, अपने अंतिम समय में थे, पतन अवस्था में था, जैसा कि मैंने आपको पहले बताया कि लेटर मुगल जो है ना वो अपने पतन अवस्था में है। तो जब मुगल सम्राट अपने पतन अवस्था में थे तो मुगल का एक सम्राट था अकबर द्वितीय, जो पेंशन पाता था किससे, अंग्रेजों से। तो अकबर द्वितीय ने राजा राम मोहन राय को, इनका नाम राम मोहन राय था, तो राजा राम मोहन राय को बोले कि भाई आप इंग्लैंड जाइए और इंग्लैंड जाकर के हमारा पेंशन बढ़ाने के बारे में बात कीजिए। बताओ ये कैसा मुगल का सम्राट है जिसको पेंशन बढ़ाने के लिए, और नाम है मुगल सम्राट, हंसी आ जाता है। तो राजा राम मोहन राय इनका वकालत करने के लिए इंग्लैंड गए थे कि भैया इनका पेंशन बढ़ा दो, इनको नहीं हो रहा है, जितना आप देते हैं पैसा उतना उनका काम नहीं हो पा रहा है, पैसा बढ़ा दो इनका। तो इंग्लैंड वाला सब पता नहीं पैसा बढ़ाया नहीं बढ़ाया या ये अलग बात है, लेकिन वहीं पे अठारह सौ तैंतीस में राजा राम मोहन राय जी का मृत्यु हो जाता है ब्रिस्टल इंग्लैंड में। तो एग्जाम में क्वेश्चन यहाँ से पूछा है कि ब्रिस्टल में किनकी समाधि, तो राजा राम मोहन राय जी का, या राजा राम मोहन राय जी का मृत्यु कहाँ हो जाता है, तो ब्रिस्टल इंग्लैंड में हो जाता है अठारह सौ तैंतीस में। तो गए किस लिए थे, तो वही जो बकलोलबा अकबर द्वितीय था उसका पेंशन बढ़वाने के लिए गए थे। अरे जो मिल रहा उसमें खाओ पियो, अब पेंशन कितना चाहिए तुमको, है ना, ऐसी तो पेंशन खोर हो गया है अकबर। जो उस समय आ, मतलब कहीं भी होता है ना कि हम लोग के यहाँ कल्पना है कि स्वर्ग में चले जाते हैं, तो अगर वहाँ होगा तो सोचता होगा यार हम क्या साम्राज्य बना करके इसको दिए और क्या हो गया, पेंशन खोर हो गया। उसमें पेंशन बढ़ाने के लिए रिक्वेस्ट कर रहा भैया बढ़ा दो वेतन भैया, और नाम क्या है, मुगल सम्राट, शर्म करो, नाम क्यों लेते हो। ठीक है चलो, तो ये यहाँ पे पॉइंट समझिएगा राजा राम मोहन राय के बारे में। और मैंने पहले कहा कि ये आधुनिक भारत के पिता कहे जाते हैं क्योंकि भारत में आधुनिकता की चेतना लेकर के आने वाले यही इंसान है। आ, आ, पत्रकारिता के अग्रदूत या कह दे कि पत्रकारिता के पिता कहे जाते हैं, तो ये वही इंसान है। तो कहने का मतलब यह है कि भारत में अगर कोई नई सोच, पुनर्जागरण जैसी चीज़ें, नई व्यवस्था को अगर लोगों के सामने लेकर के आए हैं तो वो राजा राम मोहन राय हैं। अगर आप इतिहास ऑप्शनल से पेपर देते हो तो राजा राम मोहन राय बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, इनके बारे में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ये अपने समय से अपने समय से दो सौ साल आगे थे, इतना आगे ये सोचते थे। जो आज हम दुनिया में जी रहे हैं उस दुनिया को ये अपने समय में जीते थे। अब समझ लीजिए अट्ठारह सौ तैंतीस में इनकी मृत्यु हुई है, तो बहुत ज़्यादा ये विचारवान व्यक्ति थे राजा राम मोहन राय। तो इनके बारे में हमने बहुत सारी बातें की और जितने भी बातें आपको यहाँ पे लिखा हुआ मिलेगा, जो कि मैं थोड़ा सा हट जाता हूँ, वो सारी बातें एग्जाम का क्वेश्चन है। एक भी ऐसा नहीं है जो एग्जाम में कभी ना कभी कभी ना कभी क्वेश्चन नहीं आया है।
एक भी बात यहाँ पे नहीं लिखा हुआ है, ध्यान रखिएगा। और जो मैं आपको बता रहा हूँ वो भारत के किसी भी एग्जामिनेशन में चले जाइए, आपको अगर राजा राम मोहन राय से क्वेश्चन आएगा तो I hope छूटना तो नहीं चाहिए। राजा राम मोहन राय से अगर आपको क्वेश्चन आता है तो तो और इन्हीं की तरह और भी दूसरे लोगों को हम देखना शुरू करते हैं। तो अब अगला लोग हमारे पास है राजा राम मोहन राय के बाद देवेंद्र नाथ ठाकुर और पंडित ईश्वर चंद्र विद्यासागर, इन दोनों के बारे में भी हम बात करते हैं, ध्यान दीजिए। देखिए राजा राम मोहन राय की तरह देवेंद्र नाथ ठाकुर भी यहाँ पे देखिएगा हमारे सामाजिक या सोशल रिफॉर्म के बड़े परिणेता हैं देवेंद्र नाथ ठाकुर, ठीक है ना। ब्रह्म समाज में इन्होंने शामिल हुआ था अठारह सौ बयालीस सैंतालीस में ब्रह्म समाज में शामिल हुए थे। और इनसे जो एग्जाम का क्वेश्चन पूछा जाता है वो तत्वबोधिनी सभा और तत्वबोधिनी पत्रिका के, यह है आपके देवेंद्र नाथ ठाकुर। इन्होंने तत्वबोधिनी सभा और तत्वबोधिनी पत्रिका ये दोनों चलाया और एग्जाम का क्वेश्चन भी है, और तत्वबोधिनी स्कूल। तो कहने का मतलब यह है कि अगर तत्वबोधिनी से कुछ दिखाई पड़ता है आपको, तत्वबोधिनी से अगर आपको कोई एग्जाम का क्वेश्चन दिखाई पड़ता है तो आपको यहाँ पे टिक कर लेना है कौन, देवेंद्रनाथ ठाकुर, ठीक है। चलिए, तो देवेंद्रनाथ ठाकुर ब्रह्म समाज में शामिल होते हैं और फिर ब्रह्म समाज आ, को छोड़ते समय केशव केशव चंद्र सेन, नाम सुना होगा, केशव चंद्र सेन को ब्रह्म समाज का पूरा का पूरा मुखिया बना देते हैं। और केशव चंद्र सेन के समय ही ब्रह्म समाज दो भागों में बढ़ जाता है। इसको भी आप अपने कॉपी में अलग से लिख लीजिएगा कि केशव चंद्र सेन के समय में ब्रह्म समाज दो भागों में बढ़ जाता है, दो भागों में बढ़ जाते हैं ब्रह्म समाज, ठीक है ना। इस बात को ध्यान रखिएगा, एग्जाम में क्वेश्चन यहाँ से पूछे हैं केशव चंद्र सेन को लेकर के। ईश्वर चंद्र विद्यासागर, पंडित ईश्वर चंद्र विद्यासागर, इनके बारे में जरा बात करते हैं। बड़े गरीब परिवार से थे ईश्वर चंद्र विद्यासागर और इनको विधवा विवाह के लिए जाना जाता है। विधवा विवाह, तो विधवा पुनर्विवाह अधिनियम कब बना था? अठारह सौ छप्पन में, और इन्हीं के प्रयासों से। और ये एग्जाम का क्वेश्चन है, कई बारी क्वेश्चन एग्जाम में पूछा है, यहाँ से ध्यान रखिएगा, कई बारी क्वेश्चन एग्जाम में पूछा है विधवा पुनर्विवाह अधिनियम। ध्यान दीजिएगा, ईश्वर चंद्र विद्यासागर पहले ऐसे व्यक्ति है जो भारत में विधवा विवाह को लेकर के बहुत बहुत ज़्यादा आंदोलन चलाते हैं और अपने पुत्र का विवाह भी एक विधवा से ही करते हैं ईश्वर चंद्र विद्यासागर। ये भी बात है। ईश्वर चंद्र विद्यासागर के बारे में कहा जाता है कि इनके शरीर पे कभी अच्छा कपड़ा नहीं होता था या गर्म कपड़ा नहीं होता था। क्यों नहीं होता था? क्योंकि जब भी किसी गरीब को ये देखते थे कि ठंड में ठिठुर रहा है तो अपने कपड़े खोल करके उस गरीब को दे देते थे। ये ऐसे थे ईश्वर चंद्र विद्यासागर। आप समझ लीजिए कि आजकल कौन ऐसा करता है। हाँ, कंबल वंबल बांटते हैं लोग, लेकिन अपने शरीर के कपड़े उतार करके और गरीब को दे देना। तो ईश्वर चंद्र विद्यासागर थे, संस्कृत के आ, आ, विद्वान थे और आ, दूसरे सब्जेक्ट्स के भी, और टीचर थे, गवर्नमेंट में टीचर थे। बाद में ये नौकरी छोड़ भी देते हैं, बाद में नौकरी छोड़ देते हैं। इन्हीं के प्रयासों से विधवा विवाह का पॉइंट हुआ था। और महिलाओं के लिए इन्होंने दूसरा काम क्या किया था, बेंथुन स्कूल की स्थापना किया था कलकत्ता में अठारह सौ उनचास में। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखिएगा, एग्जाम में क्वेश्चन बन जाता है कि बेंथुन स्कूल की स्थापना किसने किया था, तो ईश्वर चंद्र विद्यासागर ने। तो ईश्वर चंद्र विद्यासागर से सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है विधवा विवाह और आ, सती प्रथा का अंत है किससे है, आ, क्या बोलते हैं, राजा राम मोहन राय से। और तत्वबोधिनी सभा देवेंद्रनाथ टैगोर, और ब्रह्म समाज से तो देवेंद्रनाथ टैगोर से, केशव चंद्र सेन भी ब्रह्म समाज से आते हैं। अब हम लोग बात करते हैं दादा भाई नौरोजी के बारे में। दादा भाई नौरोजी के बारे में अगर हम बात करें तो उनको उनके बारे में बहुत सारी बातें हैं। यहाँ पर एक पॉइंट है इनका जो एग्जाम का क्वेश्चन बन जाता है, रहनुमाई मज़दयासन सभा, जिसकी स्थापना दादा भाई नौरोजी ने किया था। यहाँ पे दादा भाई नौरोजी को भी मैं आपको दिखाने की कोशिश करूँगा। देखिए ये दादा भाई नौरोजी है हमारे, ठीक है, सामने में जो आपको दिख रहा है दादा भाई नौरोजी। जरा इनके बारे में कुछ कुछ पॉइंट हम आपके साथ शेयर करें, बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, कुछ पॉइंट्स आप शेयर करें। सबसे पहले दादा भाई नौरोजी को ग्रैंड ओल्ड मैन कहा जाता था, ग्रैंड ओल्ड मैन कहा जाता था दादा भाई नौरोजी को। पहला पॉइंट आप लिख लीजिएगा, ठीक है। रहनुमाई मज़दयासन सभा, ये पॉइंट तो आपने लिख ही लिया होगा, रहनुमाई मज़दयासन सभा। मैं लिख देता हूँ फिर से, हिंदी में लिख दूँ, लिख देता हूँ, रहनुमाई रहनुमाई मज़दयासन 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 सभा, ठीक है, सभा, ध्यान रखिएगा, ये इनका दूसरा है। और ये पारसी पारसी सुधार का सबसे बड़ा प्रणेता माने जाते हैं, पारसी सुधार का सबसे बड़ा प्रणेता, ध्यान रखिएगा। ये पारसी जो है ना, पर्सियन संस्था था, पर्सियन इंस्टीट्यूशन था, या ये बात भी आप ध्यान रखिएगा। एक दूसरा पॉइंट राजा राम मोहन राय जी के बारे में हम बात करते हैं, बड़ा ध्यान से आप देखिएगा, इनके बारे में बहुत सारी बात कहने के लिए है राजा राम मोहन राय जी के बारे में। मैं थोड़ा सा इसके स्केल को कम कर लूँ, क्यों? क्योंकि बहुत सारी बातें मुझे लिखनी है इनके बारे में। दूसरा पॉइंट क्या बोलते हैं दादा भाई नौरोजी के बारे में क्या है कि पहली बार इन्होंने क्या किया था, नेशनल इनकम को नेशनल इनकम को राष्ट्रीय आय को आ, का पूरा बात किया था। तो इनका एक किताब का नाम है फर्स्ट टाइम, पहले मैं लिख देता हूँ, first time calculate calculate national income, ठीक है, नेशनल इनकम नेशनल इनकम, ध्यान रखिएगा, नेशनल इनकम को पहली बार इन्होंने क्या किया था, कैलकुलेट किया था। हो गया एक। अगला पॉइंट इनके बारे में देखिएगा, पहली बार कब, लगभग अठारह सौ अड़सठ में, लगभग यही टाइम पीरियड है। इनके किताब का नाम है जो बड़ा एग्जाम एग्जाम में बहुत बार पूछे जाते हैं, poverty poverty and un British rule of India and un British rule of India, ठीक है, या इन इंडिया, ये इनका एक किताब का नाम है, बहुत फेमस किताब है। इनका एक बहुत फेमस थ्योरी है drain of wealth theory, drain of of wealth theory, बहुत एकदम इनका बहुत <clears throat> मतलब धन का निष्कासन सिद्धांत, हिंदी में बोलते हैं धन का निष्कासन सिद्धांत। तो ये बहुत ज़्यादा इनके लिए इंपॉर्टेंट है। आ, मैं बात कर रहा हूँ दादा भाई नौरोजी के बारे में। ग्रैंड ओल्ड मैन, रहनुमाई मज़दासन सभा, पहली बार नेशनल इनकम को कैलकुलेट किया और ये पहले व्यक्ति है जो अंग्रेजी संसद के सदस्य बने, है ना। तो first first Indian first Indian who became became member of member of parliament parliament of English संसद, है ना, अंग्रेजी parliament, member of English parliament of English parliament, ठीक है, इंग्लिश पार्लियामेंट, यानी कि अंग्रेजी संसद के पहले पहले ऐसे भारतीय हैं जो अंग्रेजी संसद के क्या बने थे, सदस्य बने थे। आप समझ लो कि वहां जाके चुनाव लड़ करके और वहां का सदस्य बन जाना कितनी बड़ी बात है, ध्यान रखिएगा। और ये कौन से पार्टी से चुनाव लड़े थे, तो लेबर पार्टी से, लेबर पार्टी से चुनाव लड़े थे वहां पर, लेबर पार्टी से ये चुनाव लड़े थे, कहाँ, संसद में जाकर के। तो इस पूरे पॉइंट को आप अच्छे तरीके से अपने कॉपी में लिख लीजिएगा, ये पी डी एफ आपको नहीं मिलेगा। इनको वयोवृद्ध नेता कहा जाता था, हिंदी में बताता हूँ, वयोवृद्ध नेता कहा जाता था, ग्रैंड ओल्ड मैन कहा जाता था। और ये पारसी सुधार के बहुत बड़े प्रणेता है। इन्होंने रहनुमाई मज़दियासन सभा का स्थापना किया था, जो एक पर्सियन क्या था, इंस्टीट्यूशन था। उसके बाद पहली बार नेशनल इनकम कैलकुलेट किया था और जब इन्होंने नेशनल इनकम कैलकुलेट किया था तो इन्होंने कहा था कि भारत की प्रति व्यक्ति आय, पर कैपिटा इनकम जिसको आप बोलते हैं, प्रति व्यक्ति आय, पर कैपिटा इनकम, प्रति व्यक्ति आय उस समय मात्र बीस रुपया पर एनम था, पर एनम, ध्यान रखिएगा, पर एनम। आप समझ लीजिए कि अंग्रेजों ने हमें कितना लूटा कि जिस समय इन्होंने कैलकुलेट किया था लगभग अठारह सौ अड़सठ के आसपास, तो भारत का प्रति व्यक्ति आय मात्र बीस रुपया था पर एनम, क्योंकि आप जानते हैं कि एन एनुअली इसको कैलकुलेट किया जाता है, तो मात्र बीस रुपया पर एनम था, ध्यान रखिएगा। इनकी किताब का नाम है poverty and un British rule of India या इन इंडिया, ये एक इनके किताब का नाम है जो बहुत ज़्यादा फेमस हुआ था। और इनका एक था brain drain of wealth theory, धन का निष्कासन सिद्धांत। ये धन का निष्कासन सिद्धांत क्या था, अगर इसके बारे में हम बात करें तो ये कह ये ये बताए थे कि किस तरीके से अंग्रेज भारत से पैसे लेकर के जा रहा है। तो पैसे ले जाने के लिए इनके पास क्या क्या सोर्स था, वो अगर हम आपको बात करें तो आप अपने कॉपी में लिख लीजिएगा मेरे इस पॉइंट को, ठीक है। वो हम बात करें तो ये कहते हैं कि सैलरी के द्वारा, ठीक है, रेलवे में जो इन्वेस्टमेंट किया वहाँ से लाभांश लेकर के, लूट खसोट करके, टैक्स को के द्वारा, और जो यहाँ पे सामान बेचता है व्यापार के द्वारा, उसके बाद इंडिया हाउस जो यहाँ पर अपना एम्प्लॉय रखे हुए भारत पे शासन करने के लिए उसके द्वारा, मतलब इन्होंने बहुत सारा लंबा चिट्ठा दिया कि इन इन तरीकों से भारत से पैसा लेकर के जा रहा है कौन, अंग्रेज। तो पहली बार ये थ्योरी को, इस इस सिद्धांत को दिया था किसने? दादा भाई नौरोजी ने। अब समझ लो कैसे कैसे पैसा जा रहा है। अगर हम इसको देखें कि कैसे कैसे पैसा जा रहा है, इस पॉइंट को अगर मैं लिखना शुरू करूं तो ये कहते हैं कि पैसा जा रहा है कैसे कैसे। देखो पैसा जा रहा है सैलरी के रूप में, सैलरी ऑफ किसका? अधिकारी, अधिकारी मतलब drain drain of wealth theory की बात कर रहे हैं, ड्रेन ऑफ वेल्थ थ्योरी, ठीक है, धन का निष्कासन सिद्धांत, धन का निष्कासन निष्कासन सिद्धांत, ठीक है, ये बोलते हैं। कहते हैं कि सैलरी ऑफ ऑफिसर मतलब सैलरी के रूप में जा रहा है ऑफिसर और अदर अदर क्या कर्मचारी, स्टाफ। एक दूसरा पॉइंट यहां पे हो रहा है टैक्स से, टैक्स के द्वारा यहां से पैसा लेकर के वापस जा रहा है। तीसरा पॉइंट लाभांश, dividend, dividend and profit, dividend और प्रॉफिट, किसका डिविडेंड और प्रॉफिट? व्यापार का, ऑफ ऑफ व्यापार, बिजनेस, जो यहाँ पे बिजनेस कर रहा है उसके द्वारा यहाँ से पैसा लेके जा रहा है। उसके बाद उपहार के तौर पे, उपहार के तौर पे यानी कि गिफ्ट के तौर पे यहाँ से पैसा लेके जा रहा है। गिफ्ट का मतलब क्या होता है? मतलब यहाँ पे उपहार लिख देता हूँ या इसी को मैं अच्छे तरीके से लिखता हूँ। अच्छा, शोषण के द्वारा यानी कि शोषण, शोषण मतलब कि जबरदस्ती, जबरदस्ती जो लूट पटोक होता है, जबरदस्ती लूट कर, लूट कर, ये तो इंस्टीट्यूशनली हो गया ना, गिफ्ट इंस्टीट्यूशनली हो गया भाई, बिजनेस कर रहा है प्रॉफिट ले रहा है तो इंस्टीट्यूशनली हो गया, टैक्स इंस्टीट्यूशनली हो गया, ठीक है, सैलरी इंस्टीट्यूशनली हो गया, और ये जबरदस्ती जो लूट के गया जो सबसे ज्यादा यही है। आप देखिएगा शशि थरूर का एक स्टेटमेंट है कि इंग्लैंड के म्यूजियम में चले जाइए सारा चोर बाजार आपको नजर आएगा, तो पूरा चोर करके चोरी करके तो वहां रखा हुआ है, चोर तो है ही है सबके सब, तो शोषण करके शोषण करके लेके चला गया। फिर इंडिया हाउस करके एक पूरा का पूरा व्यवस्था बना रखा था, इस इंडिया हाउस का पैसा भी वही देगा, ये भारत ही देगा। उसके बाद जहां भी लड़ाई झगड़ा होगा उसमें भी भारत ही पैसा देगा। ये देखिए मैं आपको थोड़ा सा और बता देता हूं, ठीक है, किसके लिए? वॉर के लिए पैसा लेके जाएगा, वॉर के लिए भारत से पैसा, मतलब दुनिया भर की कहानी इन्होंने बताया कि किस तरीके से भारत से पैसा जा रहा है विदेशों में। पहली बार दादा भाई नौरोजी जी ने ही ये बात हमें कहा था। ये दादा भाई नौरोजी हमारे हैं, ध्यान रखिएगा, थोड़ा सा मैं आपको बता दूं, ठीक है, ये दादा भाई नौरोजी है हमारे, ये दादा भाई नौरोजी, इन्होंने ही सबसे पहली बार ये बात कहा था, ध्यान रखिएगा। चलिए, तो ये दादा भाई नौरोजी था जिनके बारे में हमने बहुत सारी बातें की, ड्रेन ऑफ वेल्थ थ्योरी को भी हम लोग अच्छे तरीके से आपको समझाने का कोशिश किया है। अब हम लोग बात करते हैं दादा भाई नौरोजी से आगे चलते हैं और हम लोग बात करते हैं स्वामी विवेकानंद जी के बारे में और इन्होंने किस तरीके से भारतीय समाज को प्रभावित किया है। स्वामी विवेकानंद जी, स्वामी विवेकानंद जी के बारे में तो जितनी बात करो उतना कम है, ठीक है, सामने में लिखा हुआ आप जानते हैं कि इनके नाम पे यूथ डे मनाया जाता है, ये भी बात आपको पता है, स्वामी विवेकानंद जी के नाम पे यूथ डे मनाया जाता है, ठीक है। इनका वास्तविक नाम क्या था? इनका वास्तविक नाम नरेंद्र नाथ था, वास्तविक नाम। और इनके गुरु का नाम क्या था? तो इनके गुरु का नाम था रामकृष्ण परमहंस। तो लिख देता हूं मैं, गुरु इनका नाम है रामकृष्ण परमहंस। और इनके नाम पर ही ये बात ध्यान रखिएगा बेटा ना, रामकृष्ण परमहंस, और इनके नाम पर ही इन्होंने रामकृष्ण परम रामकृष्ण मिशन की स्थापना किया था, जिसका मुख्य केंद्र बेलूर में है, ठीक है ना। राम गुरु इनके थे रामकृष्ण परमहंस। दरअसल ये बड़े आध्यात्मिक किस्म के लोग थे। तो आ, कहते हैं कि एक बार जब रामकृष्ण परमहंस के पास गए तो रामकृष्ण परमहंस जी जो है ना वो इनको बोलते हैं कि कौन है, तुम कौन हो? तो विवेकानंद जी कहते हैं क्या कि यही तो ढूंढने आया हूँ। तो रामकृष्ण परमहंस जी कहते हैं आ जाओ आ जाओ आ जाओ, तुम्हारे जैसे लोगों की ही हम आपको ज़रूरत था। मतलब कि एक पूरा का पूरा जो दर्शन और अध्यात्म जैसी कहानी थी वो इनके साथ था। यहाँ पे हम आपको बता दें कि रामकृष्ण परमहंस जी जो है ना वो मैं आपको छोटा सा करके बता देता हूँ कि दक्षिणेश्वर काली मंदिर के पुजारी थे। दक्षिणेश्वर काली मंदिर, दक्षिणेश्वर दक्षिणेश्वर काली मंदिर काली के पुजारी थे। और कहते हैं कि इन्होंने काली माता का साक्षात दर्शन किया था, अपने जिद से इनको खाना खिलाया था। कौन? रामकृष्ण परमहंस जी, ठीक है। चलिए, और जैसा गुरु वैसा चेला, है ना। मतलब कि स्वामी विवेकानंद जी जो है ना उनसे कितना बड़ा नाम है अपने देश के लिए, आपको पता है। चलिए, स्वामी विवेकानंद जी के बारे में बहुत सारी बातें, बहुत सारी किंवदंतियां हैं और बहुत सारे उनके थॉट्स हैं कि उठो, जागो, उठो और तब तक मत रुको, चलो तब तक मत रुको जब तक कि तुम अचीव ना कर लो जो आपका गोल है। ये भी इनके बारे में है और भी बहुत सारी चीज़ें हैं इनके बारे में। कहते हैं कि हमारा धर्म जो है ना कुछ दिनों के अंदर आ, मतलब हम सब पागल खाने में होंगे क्योंकि हमारा धर्म हमारे बर्तन में है, हमको नहीं छूने में है, ये बात कहते हैं। ये कहते हैं कि भूखे को धर्म मत सिखाओ, उनको खाना दो, ये कहते हैं। इनका ये भी कहना था विवेकानंद जी का कि विदेशों में, खास करके अमेरिका या इंग्लैंड, उनके पास धर्म नहीं है, उनके पास कल्चर नहीं है, उनके पास संस्कृति नहीं है, तो हम अपना संस्कृति उनको देंगे और बदले में वहाँ से पैसा लेके आएंगे, यानी कि ट्रेड करेंगे कल्चर का पैसे से, ये इनका कहना था। तो ये बहुत सारे इनका थॉट्स था, बहुत सारे इनका विचार था। मात्र छत्तीस वर्ष की उम्र में इनकी मृत्यु हो जाती है, स्वामी विवेकानंद जी का मात्र छत्तीस वर्ष की उम्र में इनकी मृत्यु हो जाती है। इनके बारे में एक इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है कि ये अठारह सौ तिरानवे विश्व धर्म सम्मेलन में भाग लेने के लिए कहाँ गए थे? शिकागो गए थे। शिकागो विश्व धर्म सम्मेलन में शिकागो गए थे भाग लेने के लिए। वहाँ गए तो ये बोले कि भाई हमको भी बोलने दो। तो वहाँ का जो ऑर्गेनाइजर था वो बोला कि नहीं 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 समय नहीं है।
तो बोले कि अरे थोड़ा सा तो दे दो। तो बोले कि ठीक है, तुमको दो मिनट से ज़्यादा नहीं देंगे, दो मिनट ही समय देंगे। तो बोले ठीक है, हम दो मिनट में ही हिंदू धर्म का जो सार है उसको समझाने की कोशिश करेंगे। ऐसा विवेकानंद जी का मानना था। या वो गए वहाँ पे स्टेज पे और उन्होंने अपने भाषण का पहला ही शुरुआत किया कि अमेरिका के भाइयों और बहनों, मतलब brother and sisters of America. बस यही इसी लाइन पे इतनी ताली बजी और सारा माहौल, सारा लोग खड़ा हो गया कि देखो भाई और बहन मानना, फर्टर्निटी को मानना और ये वो वहाँ जा कर के चीज़ों को दिखाने की कोशिश करते हैं, इसमें बड़ा अंतर है। लोग कहते तो बहुत थे, लेकिन इन्होंने जब भाषण में शुरू किया तो लोगों को लगा कि ये कैसा आया है कि मतलब भाई और बहनों वाली बात है, मतलब सब लेडीज और जेंटलमैन कर रहे हैं, लेडीज़ और जेंटलमैन ऐसे वैसे करके फालतू तरह के, और ये भाई बहन की बात कर रहे हैं, ब्रदर एंड सिस्टर की बात कर रहे हैं। तो ये बड़ा पहला ही लाइन इनका बड़ा क्लिक कर गया, जो होता है ना क्लिक करना, वो क्लिक कर गया और फिर इनको तूफानी हिंदू कहा जाने लगा। वहाँ पे तूफानी हिंदू, वॉशिंगटन पोस्ट जो वहाँ का अखबार है, वहाँ पे इनके बारे में पूरा चर्चा चला। कब भाषण को लेकर के, शिकागो के भाषण को लेकर के पूरे दुनिया में प्रसिद्ध हो गए उस भाषण के बाद, और इनको तूफानी हिंदू के नाम से दिया गया। तो यहाँ पर भी ध्यान दीजिएगा कि हिंदू धर्म को आगे बढ़ाने में और समाज सुधार में इनका बहुत बड़ा योगदान है। खास करके यूथ को लेकर के, गरीबी को लेकर के इनका बड़ा मन हमेशा मचलते रहता था, हमेशा इनके मन में गरीबी और यूथ को लेकर के बात होती थी। इसलिए इन्होंने कहा कि गरीबों को खाना दो, उनको धर्म मत सिखाओ। ठीक है, ये इनका मानना था, ये इनका समझना था। और भी बहुत सारी बातें इनके बारे में है, तो इनके बारे में जितनी बातें करें उतना कम है, चूंकि हमें सेशन को आगे बढ़ाना है तो इस वजह से इनके बारे में हम ज़्यादा बात नहीं कर पाएंगे। लेकिन हमारे देश के लिए आप जानते हैं कि बारह जनवरी है ना, अब बारह जनवरी को क्या है ये आप हमें बताएंगे, मैंने डेट लिख दिया है। ठीक है, चलो अठारह सौ छियानवे में न्यूयॉर्क में वेदांत सोसाइटी की स्थापना किया। ये एक पॉइंट एग्जाम का बन सकता है, लेकिन एग्जाम का पॉइंट मैंने आपको बता दिया और जो कुछ मैंने समझाया है वो बात भी आपके एग्जाम में से वहां से भी क्वेश्चन पूछ सकता है। हालांकि ये समझाने के लिए था, विवेकानंद जी के बारे में बारह जनवरी भी क्वेश्चन पूछा जाता है विवेकानंद जी के बारे में। चलिए उसके बाद बात करते हैं Henry Vivian Derozio. Young Bengal movement से जुड़े हुए थे हेनरी विवियन डेरोजियो। जरा इनको दिखाता हूँ, ये है हेनरी विवियन डेरोजियो, हमारे हेनरी विवियन डेरोजियो साहब। इनके बारे में आ, कहा जाता है कि ये मात्र सत्रह साल की उम्र में आ, हिंदू कॉलेज में अंग्रेजी के प्रोफेसर थे, यानी कि कलकत्ता में अंग्रेजी के प्रोफेसर थे मात्र सत्रह बरस की उम्र में, और बहुत ही कम, मात्र इक्कीस वर्ष की उम्र में इनकी शायद मृत्यु हो गई थी, मात्र इक्कीस वर्ष की उम्र में। और उतने ही कम उम्र में इन्होंने यंग बंगाल आंदोलन भी खड़ा कर दिया था। दरअसल ये प्रभावित थे मेजनी के यंग इटली मूवमेंट से। तो अगर आपसे क्वेश्चन पूछे कि किससे प्रभावित था, तो यंग इटली मूवमेंट से प्रभावित थे। यंग इटली मूवमेंट किसके यंग इटली मूवमेंट से? मैजिनी के। मैजिनी मैजिनी कहाँ का रहने वाला था? इटली का। जो इटली के एकीकरण में इनका योगदान होता है मैजिनी का, उन्होंने यंग इटली मूवमेंट चलाया था, उसी से प्रभावित होकर के ये यंग बंगाल आंदोलन चलाया।
मैं जरा मैजिनी का एक कोट आपको बता दूं जो इनसे मुझे ध्यान में आ गया। तो मैजिनी कहता है कि अगर आंदोलन को आगे बढ़ाना है, अगर आंदोलन को तेजी से आगे लेकर के चलना है, तो आंदोलन का मसाल नवयुवकों के हाथ में दे दो। और नवयुवकों के हाथ में अगर यंग हाथों आदमी के अगर हाथों में आ, आ, क्या बोलते हैं क्रांति की मसाल दे दिया जाए तो क्रांति बहुत तेजी से आगे बढ़ती है और क्रांति अपने जगह तक यानी कि अपने लक्ष्य तक पहुंच के रहती है। ऐसा मैजिनी का मानना था और ऐसा ही कुछ मानना था किनका, बहुत युवा हेनरी विवियन डेरोजियो का भी। तो वो इटली के यंग इटली मूवमेंट से क्या थे, प्रभावित थे। ये क्वेश्चन एग्जाम में बना है कितने बार, तो बहुत बार ये क्वेश्चन बना है। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ कि यंग इटली मूवमेंट, यहाँ पे लिख देता हूँ मूवमेंट, यंग इटली आंदोलन से ये क्या थे, प्रभावित थे। कौन, हेनरी विवियन डेरोजियो। चलिए ठीक है, आगे बढ़ते हैं। आगे देखते हैं कि आगे हमारे पास में है आत्माराम पांडुरंग। हमारे पास आगे में है आत्माराम पांडुरंग, यहाँ पे आपको दिखाई दे रहे होंगे। और फिर हमें दिखाई दे रहे होंगे थियोसॉफिकल सोसाइटी और गोपाल कृष्ण गोखले। चलिए आत्माराम पांडुरंग, ये हमारे आत्माराम पांडुरंग साहब हैं। और आत्माराम पांडुरंग के बारे में क्या पॉइंट है कि इन्होंने प्रार्थना सभा का स्थापना किया था। और ये एग्जाम का क्वेश्चन कई बार बन जाता है आत्माराम पांडुरंग के बारे में कि यह प्रार्थना सभा का क्या किए थे, स्थापना किया था। कई बार क्वेश्चन पूछ जाते हैं। चलिए गोपाल कृष्ण गोखले के बारे में बात करते हैं। हमारे गोपाल कृष्ण गोखले है जो महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु थे, है ना। क्या थे, राजनीतिक गुरु, राजनीतिक गुरु, राजनीतिक गुरु। किसके राजनीतिक गुरु थे बेटा, महात्मा गांधी के, महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु थे। तो आप देख लीजिए ये कैसे दिखते थे हमारे गोपाल कृष्ण गोखले जी। और इनका एक सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी इनकी एक इंस्टीट्यूशन है जो कई बार एग्जाम का क्वेश्चन बना है। और ये जो नीचे में आपको महिला दिख रही हैं, बहुत खूबसूरत महिला है और इनका नाम है एनी बेसेंट, ठीक है, एनी बेसेंट है। और यहाँ पे थियोसॉफिकल सोसाइटी के बारे में हम लोग बात करने वाले हैं। एनी बेसेंट के बारे में आगे भी बात करेंगे और इस तस्वीर को हम दिखाते रहेंगे। हल्का इन हालांकि इनके बुढ़ापे का भी तस्वीर था, लेकिन जानबूझ करके मैंने इनके यंग एज का तस्वीर लगाया है ताकि हमें दिखे तो कि ये कितने यंग में भारत आई थी और किस तरीके के मूवमेंट ये कर रही थी। चलिए ठीक है, आगे बढ़ते हैं। थियोसॉफिकल सोसाइटी की बात कर रहे हैं, इनकी स्थापना कहाँ हुआ थियोसॉफिकल सोसाइटी का, तो न्यूयॉर्क में हुआ। संस्थापक कौन है, मैडम ब्लावत्स्की और कर्नल अल्कॉट। मैडम ब्लावत्स्की और कर्नल अल्कॉट इसके संस्थापक है। मैडम ब्लावत्स्की यू एस एस आर की रहने वाली थी उस समय का, और अल्कॉट थे ये यू एस ए के रहने वाले थे। इन दोनों ने थियोसॉफिकल सोसाइटी की स्थापना किया था। थियोसॉफिकल सोसाइटी का काम क्या था, अगर उसके बारे में हम बात करें तो थियोसॉफिकल सोसाइटी का मुख्य काम था, जो कि मैं यहाँ पे लिखता हूँ कि पुराने जो पुराने धर्म है या पुराने कल्चर है ना, ओल्ड कल्चर कल्चर का अध्ययन करना। ओल्ड कल्चर का क्या करना, अध्ययन करना थियोसोफिकल सोसाइटी का काम था, ये बात आप ध्यान में रखिएगा। और इसकी एक शाखा कहाँ थी? अडयार मद्रास में। इसकी एक शाखा अडयार मद्रास में आपको दिखाई पड़ता है, इसकी एक शाखा जो अठारह सौ छियासी में खुली। ये क्वेश्चन एग्जाम में कई बार बना है बेटा, वी वी आई है, याद रखना, क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाएगा। और भारत में इनके प्रमुख कौन थे? तो एनी बेसेंट थी भारत में इनके प्रमुख, और ये यही एनी बेसेंट थी, खूबसूरत सी महिला जो आपको सामने में दिखाई दे रही है। ये कहाँ की रहने वाली थी, ये भी क्वेश्चन एग्जाम में पूछा है, तो ये आयरलैंड की रहने वाली थी, आयरलैंड की आयरिश महिला है, आयरिश मूल की महिला है, आयरिश मूल की अंग्रेज महिला ऐसा कहा जाता है एनी बेसेंट के बारे में। इस बात को ध्यान रखिएगा, ये एनी बेसेंट है जो भारत में थियोसोफिकल सोसाइटी के अध्यक्ष थी। और थियोसोफिकल सोसाइटी का काम क्या था? तो ओल्ड कल्चर का क्या करना, स्टडी करना। याद रखिएगा बेटा, ओल्ड कल्चर का स्टडी करना थियोसोफिकल सोसाइटी का काम था, ठीक है ना। चलिए, तो थियोसोफिकल सोसाइटी आपको समझ में आ गया कि पुराने कल्चर। अच्छा देखो, जब पुराने कल्चर का वो आ, क्या बोलते हैं स्टडी कर रहे थे, तो उस पुराने कल्चर के स्टडी में भारत भी आ गया, और भारत का इंडस वैली सिविलाइजेशन और वैदिक कल्चर इनके स्टडी करने के बाद भारत के प्रति इनका बहुत ज़्यादा गहरा लगाव हो गया। और उसी गहरे लगाव का कारण था कि भारत में वो आ, मद्रास में अडियार जैसे आ, जगहों पर अपना एक आ, क्या शाखा खुला और यहाँ पर ये आकर के प्रचार प्रसार करना शुरू कर ली, अध्ययन करना शुरू कर दिया, और आगे चल कर के भारत के आंदोलन में ये बहुत बड़ा योगदान देते हैं। जैसा कि आप पढ़ेंगे कि एच आर एल इन्हीं से बिलोंग करता है, होम रूल लीग इन्हीं से बिलोंग करता था, तो भी बात हम पढ़ेंगे आगे चल करके। तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं, अब देखते हैं कि आगे हमारे पास में कौन है, उनके बारे में थोड़ा सा बात कर लेते हैं। आगे हमारे पास में है the very important Swami Dayanand Saraswati, वेदों की ओर लौटो, वेदों की ओर लौटो। ये बात मैंने शायद जरूर लिखा होगा, लेकिन मैं फिर से लिख दूं, वेदों की ओर लौटो, ये इनका प्रसिद्ध कथन है, वेदों की ओर लौटो, ठीक है, ये इनका प्रसिद्ध कथन है। कौन है ये? स्वामी दयानंद सरस्वती, आर्य समाज के संस्थापक, आर्य समाज। और आजकल आर्य समाज किसके लिए जाना जाता है? शादी के लिए जाना जाता है। कोई भी मतलब प्रेमी जोड़ा अगर वो ब्याह करना चाहता है, ठीक है, ऐसे तो आजकल शादी में बड़ा कम कन्वर्जन हो रहा है, प्यार मोहब्बत तो बहुत हो रहे हैं, जिसको आप कपल्स बोलते हैं, तो प्यार मोहब्बत तो बहुत हो रहा है, लेकिन उनका कन्वर्जन बहुत कम हो रहा है, फाइनल कन्वर्जन जिसको बोलते हैं शादी में, पता नहीं क्यों नहीं हो रहा है। बकलोल लड़कन सब होगा जो कि शादी तक नहीं लेके जा पा रहा है। बकलोल देखो, लड़कियों में यहाँ पे मैं बात नहीं कहूँगा, लड़कियों की तो सबसे बड़ी अचीवमेंट हो गया कि भाई, या फिर लड़कियों के बारे में सबसे पॉजिटिव पॉइंट हो गया कि तुम जैसे बकलोल को पसंद कर लिया, अब तुम जो है ना उसको उनको शादी तक नहीं कन्वर्ट कर पा रहे हो तो तुम्हारी कमी है ना, पॉइंट समझिए। लेकिन उनमें भी जो कुछ परसेंट है जो शादी तक जाना चाहते हैं, तो मैं आपको एक बात बता दूं कि आर्य समाज का जो मंदिर है वो शादी विवाह के लिए अच्छे तरीके से जाने जाते हैं। वहाँ पर आप जाइएगा, अगर शादी आपका होता है तो वो कोर्ट में भी मान्य है और वहाँ पे बिना खर्चा का थोड़ा बहुत खर्चे में आपका शादी हो जाएगा। आजकल तो बड़ा कठिन कर दिया प्रोसेस, पहले तो बड़ा आसानी से हो जाता था सौ डेढ़ सौ रुपया में। आजकल सुनते हैं कि पता नहीं ये भी कुछ कुछ डॉक्यूमेंट मांगने लगे हैं। लेकिन एक ऑप्शन आपके पास है, आर्य समाज मंदिर। भाग के घर से ब्याह कीजिएगा तो आर्य समाज मंदिर जाइएगा, भागना नहीं, माँ बाप को तैयार कर लेना ब्याह करने के लिए। वैसे कम ही मानते हैं लेकिन तैयार कर लेना, ठीक है ना। चलिए लड़कन ध्यान रखो, ठीक है, तुम लोग को लड़कियां छोड़ के जल्दी चली जाती हैं। तो शादी के लिए, हालांकि शादी के लिए नहीं, दयानंद सरस्वती जी आर्य समाज की स्थापना किए थे और ये समाज में अंधविश्वास के बहुत बड़े विरोधी थे। ये कहते थे कि वेद में जो चीज़ें लिखी हुई है वही सही है। वेद का मतलब होता है कि ऋग्वेद, तो ये ऋग्वैदिक काल के समय की बात करते हैं जहां पे भेदभाव नहीं था। आप जानते हैं कि ऋग्वैदिक काल में कोई भेदभाव नहीं था। आपको पता है कि वहां पे जो जन्म के आधार पे जाति की व्यवस्था नहीं थी, काम के आधार पे था। आपको पता है कि वहां पे महिला पुरुष के बीच में भेदभाव नहीं था, महिलाएं भी उतनी ही तरीके से सभा समिति और धर्म में और हर चीज़ में भाग लेते थे। तो पॉइंट यहाँ पर यह है कि दयानंद सरस्वती जी कहते थे कि ऋग्वैदिक काल या वैदिक काल जो है ना वो भारत का सबसे आदर्श काल है, दुनिया के लिए सबसे आदर्श काल है और उसी तरीके के काल को, उसी तरीके के जीवन को आपको जीना होगा। इसलिए उन्होंने उदाहरण एक नारा दिया था, वेदों की ओर लौटो। यहाँ पे हमने आपको लिखा जरूर होगा, है ना, रिटर्न टू वेदास। चलिए ठीक है, आगे बात करते हैं। इनका वास्तविक नाम मूल शंकर था। वास्तविक नाम क्या था? मूल शंकर। और इन्होंने आगरा में पाखंड खंडनी पताका लहराई थी। पाखंड खंडनी मतलब कि जो देश में अंधविश्वास चल रहा था उस अंधविश्वास के खिलाफ में इन्होंने पूरा का पूरा एक पंपलेट छपवाया था, उसके लेकर के बात किया था। ये कहते थे कि जो पुराण लिखा हुआ है, पुराण यानी कि जो पुराण है, वेद पुराण नहीं, वेद को तो मानते हैं, पुराण को मानते हैं कि ये मूर्खों के द्वारा लिखा गया टेक्स्ट है। पुराण के बारे में कहते हैं कौन? हम नहीं कह रहे हैं, ये हम पे गुस्सा मत निकालना, ये कह रहे हैं दयानंद सरस्वती जी जो आर्य समाज के संस्थापक थे। और आप जानते हैं कि आर्य समाज आज पूरे भारत में फैले हुए हैं, उनके मंदिर पूरे भारत में फैले हुए हैं, जिस तरीके से रामकृष्ण मिशन की स्कूल और उनकी पूरी की पूरी संस्था पूरे भारत में फैले हुए हैं। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट है दयानंद सरस्वती, इनका मूल नाम मूल शंकर था, ठीक है। मैं कुछ कुछ पॉइंट्स ही आपके सामने में शेयर करते हुए चलता हूँ, है ना, जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ज़्यादा पॉइंट आप शेयर करते हुए चलेंगे तो फिर हमको टाइम भी ज़्यादा देना पड़ जाएगा, याद रखिएगा इस पॉइंट को, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। सर सैयद अहमद खां, ये सर सैयद अहमद खां है जो आपके सामने में देख रहे हैं, इस्लाम धर्म के सुधारक में सबसे बड़ा नाम है ये सर सैयद अहमद खां। अलीगढ़ आंदोलन के संस्थापक है। तहजीबुल अखलाक प्रकाशन यानी कि पत्रिका का प्रारंभ किया ये तहजीबुल अखलाक, और मोहम्मदन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज की स्थापना किया जो कि आगे चल करके अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में चेंज हो जाता है। मोहम्मदन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज जो आगे चल करके क्या बन जाता है, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी। और ये काम कौन करते हैं? सर सैयद अहमद खां। इनका पूरा नाम है सर सैयद अहमद खां, ये वही साहब है, यहाँ पर ध्यान रखिएगा। और यूनाइटेड इंडिया पेट्रियोटिक एसोसिएशन की भी स्थापना इन्होंने किया था। मोहम्मद एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज के बारे में बहुत अच्छे तरीके से समझ लीजिए। वो ये है कि देखिए, जब ये इस कॉलेज की स्थापना कर रहे थे, इनके बारे में एक आरोप लगता है कि ये अंग्रेजों के, मतलब अंग्रेजों के चमचे या अंग्रेजों के साथ थे। तो इनका मानना ये था कि अगर हम सत्ता के विरोधी हो गए, अगर सत्ता के साथ ना रहें, सत्ता के विरोधी हो गए, तो जो हम चाहते हैं रिफॉर्म वो नहीं हो पाएगा, क्योंकि हमारे रिफॉर्म को ये रोक देगा। कौन रोक देगा? अंग्रेज। तो हमें रिफॉर्म करने के लिए कहीं ना कहीं एक होता है ना कि ट्रेड ऑफ, मतलब कुछ चीज़ों से हमें बैलेंस बनाना होगा। तो अंग्रेजों का साथ पा करके इन्होंने कॉलेज खोला, इस्लाम समा, के समाज में, इस्लामी समाज में सुधार का प्रयास किए। उन इनका कहना था कि अगर इस्लाम में सुधार लाना है, अगर इस्लाम के समाज को ऊपर लाना है, तो उनको विज्ञान पढ़ाइए, उनको गणित पढ़ाइए, उनको अंग्रेजी पढ़ाइए, मदरसे की शिक्षा से उनका सुधार नहीं हो सकता है। ये मेरा स्टेटमेंट नहीं है, ये इन साहब का स्टेटमेंट है जिनका नाम है सर सैयद अहमद खां। मैंने सर नहीं लगाया है, मुझे सर लगाना चाहिए था, ठीक है। सर सैयद अहमद खां इनका नाम है। इस्लाम के सुधार का सबसे बड़े नेता के रूप में इनको जाना जाता है, सर सैयद अहमद खां का। तो मोहम्मडन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज जो आगे चल करके अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी बन जाता है, ये बात भी आप ध्यान में रखिएगा। ये बात एग्जाम में क्वेश्चन कई बार बना है। इनके किताब का नाम है तहज़ीबुल अखलाक किताब। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब अगला पॉइंट देखते हैं कि आगे हमारे पास में कौन साहब है। आगे हमारे पास में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है और जिसमें एक बहुत बेहतरीन लोग हमारे पास में ज्योतिबा फूले, इनके बारे में बात करेंगे। लेकिन पहले हम देख लेते हैं एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना किसने किया? विलियम जोन्स ने। एग्जाम में क्वेश्चन कई बार पूछा है, वी वी आई है, बहुत वी वी आई है। बहिष्कृत हितकारिणी सभा भीमराव अंबेडकर साहब ने इसकी स्थापना किया। हालांकि भीमराव अंबेडकर साहब तो हमारे साथ हमेशा चलेंगे, खास करके आर टी सी, पूना पैक्ट, इन सब में इनके बारे में बात हम करते हुए रहेंगे। तो भीमराव अंबेडकर जी के बारे में ये बात यहाँ पे मैंने लिख दिया है, आगे मैं इनके बारे में और भी बातें करूंगा, बहुत सारी बातें इनके बारे में करना है, इनको हम नहीं छोड़ेंगे। और आप जानते हैं कि जब हमने पॉलिटी पढ़ाया था तो इनको हमने बात किया था कि जब इन्होंने संविधान निर्माण को लेकर के प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे, तो भीमराव अंबेडकर साहब को हम कैसे छोड़ सकते हैं। चलिए, हरिजन सेवक संघ महात्मा गांधी, उसी तरीके से महात्मा गांधी को भी नहीं छोड़ेंगे, इनके बारे में भी बात हम करते हुए चलेंगे। ज्योतिबा फूले, जिनको हम आगे शायद ना पढ़ पाए, आगे जब चीज़ों को बढ़ाते हुए, तो यहाँ पे हम बात कर लेते हैं। ये सत्य शोधक समाज की स्थापना किया था और इनका एक किताब जो एग्जाम के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट बन जाता है, गुलामगिरी। ज्योतिबा फूले माली समाज के एक ज्योतिबा फूले थे जो समाज में जाति को लेकर के बड़ा मुखर थे, जाति भेद को लेकर के बड़ा मुखर थे और कहीं ना कहीं ये जिस समाज से आते उस समाज के उत्थान के लिए बहुत ज़्यादा इन्होंने प्रयत्न किया था ज्योतिबा फूले ने। ज्योतिबा फूले ध्यान रखिएगा। और इनके वाइफ का नाम शायद सावित्रीबाई फूले था, इसको एक बार ध्यान रख लीजिएगा और एक बार थोड़ा सा आ, क्या बोलते हैं नोट ऑफ इंट्रोगेशन लगा देता हूँ, इसको चेक कर लीजिएगा। तो ज्योतिबा फूले गुलामगिरी और सत्यशोधक समाज बहुत बड़े नेता हैं हमारे देश के, बहुत बड़े सामाजिक सुधार नेता है ज्योतिबा फूले जी, ठीक है ना। तो हम इनके बारे में बात कर लिए। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और देखते हैं, ये हमारा आ, समाज सुधार को लेकर के पॉइंट था जिसके बारे में हमने बहुत सारी बात की है, जो कि हमने राजा राम मोहन राय से लेकर के ज्योतिबा फूले तक की सब के बारे में बात हम लोगों ने कर लिया समाज सुधार को लेकर के। तो ये <clears throat> यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, मैंने बहुत सारा टाइम लगाया है तो इसके पीछे कारण ये है कि यहाँ से एग्जाम के क्वेश्चन पूछे जाते हैं और मैं नहीं चाहता हूँ कि आपके एग्जाम का क्वेश्चन यहाँ से छूटे एक भी। तो अब हम लोग बात करते हैं अपने मॉडर्न इंडिया के दूसरे सेगमेंट में और जिसका नाम है Indian National Congress, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस। ये राहुल गांधी वाला कांग्रेस नहीं है, ये सोनिया गांधी का कांग्रेस नहीं है, दरअसल ये ए ओ ह्यूम की कांग्रेस है, एलन ऑक्टेवियन ह्यूम का कांग्रेस। चलिए ठीक है, आगे बढ़ते हैं ए ओ ह्यूम के बारे में, यानी कि ए ओ ह्यूम के बारे में जानते हैं, कांग्रेस के बारे में जानते हैं कि कांग्रेस क्या था, कैसे इसकी स्थापना हुआ। चलिए ठीक है, शुरू करें। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं यहाँ पे कांग्रेस के बारे में, इसके स्थापना के बारे में बात करेंगे। तो इसके संस्थापक कौन है वो भी हम यहाँ पे देखेंगे और इनके बारे में और भी बातें करेंगे। इसके संस्थापक यहाँ पे दिखाई दे रहा है ए ओ ह्यूम। ये तस्वीर आप अच्छे तरीके से देख लीजिए, ये ए ओ ह्यूम साहब है जो कि अट्ठाईस दिसंबर अठारह सौ पचासी में कांग्रेस की स्थापना किया था। लेकिन कांग्रेस का नाम कांग्रेस शब्द, दरअसल इनका नाम था इंडियन यूनियन नाम दिया था इन्होंने। कांग्रेस शब्द दादा भाई नौरोजी ने दिया था। ये क्वेश्चन एग्जाम में कभी कभी पूछ लेते हैं कि दादा भाई नौरोजी ने क्या दिया था, कांग्रेस शब्द। तो दादा भाई नौरोजी के बारे में आपने बहुत सारी बातें लिखी थी, उन बहुत सारी बातों में ये बात भी आप लिख लीजिएगा। मैंने दादा भाई नौरोजी के बारे में बहुत बातें बताया है, वीडियो को पीछे करके अच्छे तरीके से देख लीजिए। दादा भाई नौरोजी के बारे में मैंने बहुत बातें बताई है, ठीक है। तो दादा भाई नौरोजी ने कांग्रेस शब्द दिया था, ध्यान रखिएगा। और जिस समय कांग्रेस का फॉर्मेशन हो रहा था, हमारे देश के वायसराय थे लॉर्ड डफरीन और सेक्रेटरी ए ओ ह्यूम कांग्रेस के रहे, तो लॉर्ड डफरीन थे। और ये है आपका, अच्छा ये ए ओ ह्यूम है, डफरीन को नहीं दिखाया क्या, चलो डफरीन दिखा देंगे। चलिए ठीक है, तो अब हम लोग आगे बात करते हैं कांग्रेस के स्थापना को लेकर के। तो कुछ कुछ बातें मैं आपसे करूंगा, ठीक है। देखिए हुआ ये था कि अठारह सौ पचासी पचासी तक अठारह सौ सत्तावन के महान क्रांति जो कि आपने पढ़ा, उसके बाद राजनीतिक चीज़ें बहुत तेज़ी से बदलना शुरू हो जाते हैं, नए नए नियम कानून वगैरह आते लगते हैं और नई नई इंस्टीट्यूशन, बहुत सारे इंस्टीट्यूशन इसमें योगदान देना शुरू कर देते हैं भारत में चेतना को जगाने के लिए। बहुत सारे इंस्टीट्यूशन, जिसमें मद्रास महाजन सभा और बहुत सारे हैं जो सभाएं हैं, इंडियन लीग या इंडियन एसोसिएशन जैसे बहुत सारे ऑर्गेनाइजेशन हैं, पूना महाजन सभा, ये बहुत सारे ऑर्गेनाइजेशन हैं जो कि अपने अपने तरीके से साथ देना शुरू करते हैं। हम इसका भी लिस्ट बना करके आपको दे देंगे, इसके भी P D F हम आपको प्रोवाइड करा देंगे, ठीक है। अब कहानी सुनो, ठीक है। तो हुआ ये कि जब ये इंस्टीट्यूशन लोगों को जागरूक करने के लिए काम करने लगे तो लोगों में एक जागरूकता आ गई, लोगों में जागरूकता आ गई और कहीं ना कहीं अंग्रेजों के नीतियों के खिलाफ में लोग इकट्ठा होना शुरू हो गए, यानी कि उनके मन में एक तरीके का भावना शुरू हो गया। उसी समय में ए ओ ह्यूम जो कि एक पक्षी विज्ञानी थे, पक्षी विज्ञानी थे ए ओ ह्यूम, पक्षी विज्ञानी, एक पक्षी विज्ञानी थे और ब्यूरोक्रेट्स भी थे, यानी कि अंग्रेजी जो जो पूरा का पूरा सिस्टम था उसमें एक बड़े अधिकारी भी थे, ठीक है, बड़े अधिकारी थे शिमला में, है ना, बड़े अधिकारी भी थे शिमला में अंग्रेजी सिस्टम के, तो ऑडिट अधिकारी थे शायद कहा जाता है, लेखा अधिकारी, अकाउंट अधिकारी। तो इन्होंने ये इन, भारत के प्रति इनका एक पूरा का पूरा लगाव था, ठीक है। तो भारत के प्रति लगाव था तो इन्होंने क्या सोचा कि क्यों ना एक संस्था बनाया जाए जिससे कि हम भारत में इफेक्टिवली अंग्रेजों के खिलाफ लड़ सके। ये इनका मानना था, ए ओ ह्यूम के साहब साहब के का मानना था। तो उस समय के जितने भी बड़े नेता थे, चाहे वो आनंद बोस हो, चाहे वो टैगोर साहब हो, ये इन सारे नेताओं से ये जाकर के मिलते हैं और I N C का यानी कि इंडियन नेशनल कांग्रेस की स्थापना की बात करते हैं, यानी कि एक इंस्टीट्यूशन की बात करते हैं। और वो इंस्टीट्यूशन तैयार भी होता है, उसमें व्योमेश चंद्र बनर्जी भी थे और वो इंस्टीट्यूशन तैयार भी होता है। तो इंस्टीट्यूशन को यानी कि I N C को, इंडियन नेशनल कांग्रेस को का स्थापना जो है ना, पहली बार या पहला इनका जो सम्मेलन रखा गया वो कहाँ रखा गया, तो वो रखा गया, यहाँ पर ध्यान देखिएगा, व्योमेश चंद्र बनर्जी उसके अध्यक्ष थे, बॉम्बे में अठारह सौ पचासी में पहला कॉन्फ्रेंस रखा गया बहत्तर प्रतिनिधि के साथ। अच्छा, यहाँ पे हम रुकते हैं। यहाँ पे दूसरी बात भी हम आपको करते हुए चलते हैं। दूसरी बात क्या है, जो कुछ लोग जैसे तिलक जी जैसे लोग हैं, उन वो क्या कहते हैं कि कांग्रेस का स्थापना तो मात्र आंदोलन को रोकने के लिए हुआ था, क्योंकि उनका कहना था कि चूंकि लोगों में, जिसको बोलते हैं स्थापना का मिथक, उसमें बिपिन चंद्रा ने बहुत अच्छे से समझाया है। वो कहते हैं कि पूरा लोग जो भावना जग गया था तो बहुत बड़ा आंदोलन का एक फॉर्मेशन तैयार हो रहा था और इंडियन नेशनल कांग्रेस की स्थापना करके डफरीन ने उस पूरे आंदोलन को दबाने का काम किया।
कैसे? देखो डफरीन आ, मतलब वो कहते हैं कि ये आंदोलन जो है ना डफरीन, इंडियन नेशनल कांग्रेस डफरीन के दिमाग का उपज है। कैसे? जो आंदोलन का फॉर्मेशन हो रहा था अंतर ही अंदर लोगों के अंदर में, तो इन्होंने क्या किया कि एक इंस्टीट्यूशन बना दिया और इंस्टीट्यूशन बना करके लोगों को ये कन्विक्स मतलब वो कर लिए कि भैया देखो ये जो इंस्टीट्यूशन बना है वो किस लिए बना है, ये बना है आप ही के फेवर के लिए। तो जो लोग आंदोलन के लिए एकदम तैयार थे उसको उन्होंने रोकने का काम किया, यानी कि एक प्रेशर कुकर में सीटी का काम किया, ऐसा उनका कहना है। ठीक है, चलो, यानी कि सेफ्टी वॉल्व का काम किया प्रेशर कुकर के, कि आंदोलन जो एकदम बिल्कुल तैयार था उसमें एक सेफ्टी वॉल्व आ गया I N C और सारा प्रेशर रिलीज कर दिया, ये आ, बता करके कि हम तुम्हारे ही हैं, हम तुम्हारे लिए काम कर रहे हैं और हम अंग्रेजों से बात करेंगे और उसके हिसाब से आंदोलन चले करेगा। ये I N C का ये कहना है किन का, तिलक जी जैसे लोगों का, जो I N C का स्थापना को बेवकूफ़ी भरा कदम मानते हैं। लेकिन सच्चाई क्या है? सच्चाई ये है, ये तो मिथक है, जैसा कि बिपिन चंद्रा ने लिखा ये मिथक है। सच्चाई क्या है? सच्चाई है कि जो ए ओ ह्यूम था वो I N C की स्थापना करके मजबूती से आंदोलन को आगे बढ़ाना चाहते थे। अच्छा, इनका एक और कहना था कि जितने भी संस्थाएं थे, जो बंगाल उसमें सबसे ज़्यादा एक्टिव था, तो जितने भी संस्थाएं थे वो छोटे छोटे रूप से काम कर रहे थे। तो इनका कहना था कि हम सारे संस्था को एक जगह इकट्ठा करेंगे और एक एक मजबूत संस्था बना करके अंग्रेजों से अगर लड़ेंगे तो दुनिया का सबसे पावरफुल जो साम्राज्यवादी है उससे हम लड़ पाएंगे, नहीं तो नहीं लड़ पाएंगे। ऐसा ए ओ ह्यूम का सुझाव था। इस सुझाव पे मान्यता भी होती है और आप देखते हैं कि पहला कॉन्फ्रेंस का स्थापना होता है या पहला कॉन्फ्रेंस बम्बई में अठारह सौ पचासी में हमें दिखाई पड़ता है एक संस्कृत महाविद्यालय में। संस्कृत महाविद्यालय में बहत्तर प्रतिनिधि ने पहली बार इसको इसमें भाग लिया। बहत्तर प्रतिनिधि ने, ये भी क्वेश्चन एग्जाम में पूछ लिया जाता है कितने प्रतिनिधि पहली बार भाग लिए और उसके चेयरपर्सन कौन थे पहले कॉन्फ्रेंस के, तो चेयरपर्सन थे व्योमेश चंद्र बनर्जी बनर्जी जिसको डब्ल्यू सी बनर्जी भी कहा जाता है, और ये वही व्योमेश चंद्र बनर्जी है जो तस्वीर आपके सामने में लगा हुआ है। फिर देखते हैं दूसरा कॉन्फ्रेंस कब हुआ। अच्छा, इसी समय एक और चीज आ, क्या आ, तय किया गया कि कांग्रेस का सम्मेलन हर साल होगा। कांग्रेस का सम्मेलन कब होगा? हर साल होगा, ये बात भी तय किया गया यहाँ पर, इस बात को भी ध्यान में रखिएगा। और हर साल साल के अंतिम में होगा, यानी कि दिसंबर महीने में होगा, अट्ठाईस उनतीस तीस इकतीस दिसंबर को कांग्रेस का सम्मेलन होगा, ये बात भी तय किया गया। तो हर साल होगा और साल के अंतिम महीने के अंतिम दिन में होगा, ये बात तय किया गया। इसलिए आप देखिएगा कि हर साल आपको सम्मेलन मिल जाएगा जब से इसकी स्थापना हुआ है कांग्रेस का। ठीक है, देखिए पचासी में कहाँ था? बंबई में।
दूसरा सम्मेलन कहाँ हुआ? कलकत्ता। चेयरपर्सन कौन है? दादा भाई नौरोजी। इनके बारे में बहुत सारी बातें हम कर चुके हैं, आप जरूर कॉपी में लिख लिए होंगे। वहां पर एक बात और ऐड कर लीजिए, दादा भाई नौरोजी दूसरे कांग्रेस सम्मेलन के अध्यक्ष थे। अपने जहां पर लिखो ना, वो दादा भाई नौरोजी का नोट्स नहीं मिलेगा बेटा, कह देते हैं, जहां लिखो उसको एक बार ध्यान रखिएगा। फिर तीसरा सम्मेलन हुआ बदरुद्दीन तैयब जी मद्रास में। चौथा सम्मेलन हुआ जॉर्ज यूले इलाहाबाद में, ध्यान रखिएगा। और इस चारों सम्मेलन का एक पॉइंट यूनिक बात जानते हैं क्या है? ये जो व्योमेश चंद्र बनर्जी हैं ये हिंदू हैं, यानी कि पहले हिंदू अगर पूछ दिया जाए जो अध्यक्ष थे तो व्योमेश चंद्र बनर्जी, पहले पारसी अध्यक्ष पूछ लिया जाए तो दादा भाई नौरोजी, और पहले मुस्लिम अध्यक्ष पूछ लिया जाए तो बदरुद्दीन तैयब जी। और आपके एग्जाम में क्वेश्चन मुस्लिम अध्यक्ष से ही पूछा है, तो अगर पहले मुस्लिम अध्यक्ष ये हो सकते हैं तो पहले पारसी और हिंदू अध्यक्ष से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। हालांकि मुस्लिम अध्यक्ष से क्वेश्चन पूछा है कि बदरुद्दीन तैयब जी पहले मुस्लिम अध्यक्ष थे और ये तीसरे सम्मेलन के अध्यक्ष थे, जो कि कहाँ हुआ था? मद्रास में। चलिए, और जॉर्ज यूले ये पहला ईसाई या पहला अंग्रेज अध्यक्ष, ये इलाहाबाद सम्मेलन यानी कि चौथे सम्मेलन के चेयरपर्सन थे, पहला अंग्रेज अध्यक्ष है जॉर्ज यूले। तो जो बातें मैं बता रहा हूँ उसको कॉपी में लिखना, क्योंकि ये नोट्स में नहीं मिलेगा, नोट्स में सिर्फ उतना ही मिलेगा जितना कि बोर्ड पे लिखा हुआ है, और जो हम पेन से लिख रहे हैं वो नोट्स में तुमको नहीं मिलेगा। तो एक बात ध्यान रखना, इसको कॉपी में लिखना है। बात समझ में आ रही है जो मैं बोल रहा हूँ, और इतना मैंने समझाया, ये बात भी समझ में आ गया। चलिए, अगर ये बात समझ में आ गया तो इंडियन नेशनल कांग्रेस से और भी बातें हम कर रहे हैं। ये पहले अध्यक्ष, पहले जो सम्मेलन हुआ था बम्बई में, जो संस्कृत महाविद्यालय में, उसके मेंबर हैं जो बहत्तर मेंबर थे। इसमें देखो तो कौन तुम्हारे पहचान का है? कोई नहीं है। आगे बढ़ो। अब इनके इंपॉर्टेंट सेशन, उसके चेयरपर्सन और कुछ इंपॉर्टेंट बात हुआ था होगा उसके बारे में बात कर लेते हैं। इंपॉर्टेंट सेशन I N C का, सबसे ज्यादा बार सम्मेलन वाला शहर कौन सा है? कलकत्ता। यानी कि कलकत्ता में I N C का सबसे ज्यादा सम्मेलन हुआ, इंडियन नेशनल कांग्रेस का सबसे ज्यादा सम्मेलन कहाँ हुआ है? कलकत्ता में हुआ है, ध्यान रखने वाली बात है। तीन बार कांग्रेस के अध्यक्ष कौन बने हैं? तो दादा भाई नौरोजी तीन बार कांग्रेस के अध्यक्ष बने हैं, ध्यान रखिएगा दादा भाई नौरोजी। कितनी महिलाएं कांग्रेस के अध्यक्ष बनी है? तो तीन महिलाएं कांग्रेस के अध्यक्ष बनी है। कौन कौन? तीन महिला, जिसमें सरोजनी नायडू है, यहाँ पर ध्यान रखिएगा, एनी बेसेंट है, ये भी कांग्रेस के अध्यक्ष बनी है। तो ध्यान रखिएगा कि तीन महिलाएं कांग्रेस के अध्यक्ष बनी है, सरोजनी नायडू, एनी बेसेंट। सबसे युवा अध्यक्ष कौन है? मौलाना आजाद सबसे युवा अध्यक्ष। और यही मौलाना आजाद, मैंने आपको पॉलिटी में क्या पढ़ाया है, हमारे देश के पहले शिक्षा मंत्री थे मौलाना आजाद, हमारे देश के पहले शिक्षा मंत्री, याद रखिएगा यही मौलाना आजाद है। सबसे लंबे समय तक अध्यक्ष मौलाना आजाद है, यही है मौलाना आजाद, सबसे युवा भी और सबसे लंबे समय तक है।
स्वतंत्रता के समय अध्यक्ष कौन था? यानी भारत के आज़ादी के समय अध्यक्ष जे बी कृपलानी भारत के आज़ादी के समय अध्यक्ष थे। और ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं, ध्यान रखिएगा। तो सबसे ज्यादा सम्मेलन कहाँ? कलकत्ता में। दादा भाई नौरोजी तीन बार कांग्रेस के अध्यक्ष रहे। जे बी कृपलानी भारत के स्वतंत्रता के समय अध्यक्ष थे। ये सब कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा। पहली बार वंदे मातरम कौन से सेशन में गाया गया? तो कलकत्ता सेशन में गाया गया अठारह सौ छियानवे के कलकत्ता सेशन में। और वंदे मातरम किसने लिखा है, किस किताब से लिया गया है, ये दोनों बात तुम कमेंट में लिखोगे क्योंकि ये पढ़ चुके हो तुम लोग, ठीक है। चलो पहली वंदे मातरम। चलो कांग्रेस में पहला विभाजन कहाँ होता है? तो कांग्रेस में पहला विभाजन होता है सूरत में। इसके ऊपर में हम पढ़ेंगे आगे चल करके। कांग्रेस में पहला विभाजन सूरत में होता है, इसको सूरत स्प्लिट कहते हैं। कांग्रेस दो भागों में बढ़ जाता है, मॉडरेट और एक्सट्रीमिस्ट के रूप में, यानी कि उदारवादी और गर्मपंथी के रूप में कांग्रेस पहली बार दो बार दो भागों में विभाजित होता है। कहाँ पे? सूरत में। चलिए, पहली बार जनगण मन कहाँ गाया गया? उन्नीस सौ ग्यारह कलकत्ता सेशन में जनगण मन गाया गया। अब आपको लिखना है जनगण मन किसने लिखा, आपको हमको बताना है, ठीक है। पहली महिला अध्यक्ष कौन थी? एनी बेसेंट पहली महिला अध्यक्ष थी उन्नीस सौ सत्रह के कलकत्ता सेशन में। पहली महिला भारतीय महिला अध्यक्ष कौन है? सरोजनी नायडू उन्नीस सौ पच्चीस के कानपुर सेशन में, ठीक है, उन्नीस सौ पच्चीस के कानपुर सेशन में। यह क्वेश्चन एग्जाम में बना है, ध्यान रखिएगा। और ये हमारे सरोजनी नायडू जी हैं और ये हमारे एनी बेसेंट जी हैं, ध्यान रखिएगा। इस एनी बेसेंट के बारे में और भी बात करेंगे, बड़ी खूबसूरत है। चलो ठीक है, आगे बढ़ते हैं। गांधी जी अध्यक्ष बने उन्नीस सौ चौबीस में। एकमात्र सेशन जिसमें गांधी जी अध्यक्ष बने वो था बेलगांव सेशन। उन्नीस सौ चौबीस में बेलगांव सेशन में गांधी जी क्या बने? अध्यक्ष बने, एकमात्र सेशन उन्नीस सौ चौबीस में, ध्यान रखिएगा। इससे पहले गांधी जी जेल में थे। हम लोग जब क्रम से पढ़ना शुरू करेंगे ना तो वहां पर यह बात फिर से आ जाएगा, ठीक है। तो इससे पहले गांधी जी जेल में थे, जेल से छूटे और कांग्रेस के अध्यक्ष बने। पूर्ण स्वराज का नारा कब मिला? उन्नीस सौ उनतीस में लाहौर सेशन में पूर्ण स्वराज का नारा, और जवाहरलाल नेहरू दिया था लाहौर सेशन में उन्नीस सौ उनतीस में। यह क्वेश्चन एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है, ध्यान रखिएगा आप लोग। और जब हम आपको एक बार डे पूरा सीक्वेंस में पढ़ाना शुरू करेंगे तो वहां फिर से आएगा। मूल अधिकार की मांग सबसे पहले कब किया गया? पॉलिटी में भी बात हम बताए थे आपको, हिस्ट्री में भी बात बता रहे हैं। उन्नीस सौ इकतीस के कराची अधिवेशन में, और इस अधिवेशन के चेयरपर्सन कौन थे? सरदार पटेल। सरदार पटेल इस अधिवेशन के चेयरपर्सन थे। और लाहौर अधिवेशन के चेयरपर्सन कौन थे? नेहरू। कौन नेहरू? छोटे नेहरू, बड़ा नेहरू नहीं, यानी मोतीलाल नेहरू नहीं, छोटा नेहरू, ठीक है। उसके बारे में भी बात हम लोग करेंगे। और पहली बार मूल अधिकार की मांग किया गया था कराची सेशन उन्नीस सौ इकतीस में, ये भी बात आप ध्यान में रखिएगा। चलो ठीक है, अब फिर से और भी इंपॉर्टेंट बात करते हैं I N C के बारे में।
जो कुछ ओपिनियन है इसके बारे में बात करते हैं कि कौन क्या कहता है I N C के बारे में। यहाँ पर कुछ बड़े लोग यहाँ पे हैं, आप देख रहे हैं, ये हमारे हैं। <clears throat> ये यहाँ पे देखो मैं आपको दिखाता हूँ, ये है डफरीन, वहाँ पर देखे थे एओ ह्यूम, ये है डफरीन और ये है कर्जन। ये क्या है? ये है कर्जन, लॉर्ड कर्जन, ठीक है। इसी के समय बहिष्कार और आंदोलन हुआ था उन्नीस सौ पाँच वाला, जो आ, आ, क्या बोलते हैं, बंगाल को दो भागों में बांटा था, ये यही है वो। देख लो इस टकला को दो भागों में बांट दिया था बंगाल को, देखो देख रहे हैं ना टकला को। चलो ठीक है, अब देखते हैं कि कौन क्या बोलता है। तो ये डफरीन है, डफर है, देखो डफरीन नहीं, ये डफर है ये, ठीक है। डफर से याद रखो, याद रह जाएगा। अब ये नाम रखिए याद रखोगे तो नहीं याद रखेगा। और डफर है भी तुमको मालूम है ना। देखो अंग्रेजों को देखने के बाद, खास करके जब हम मॉडर्न इंडिया पढ़ रहे होते हैं, और तो मेरे अंदर में एक अजीब तरीके का भावना हो जाती है, आंखों में आंसू भी आ जाते हैं अपने भारतीयों के बारे में सोच करके, और इनके बारे में सोच करके गुस्सा भी आ जाता है। तो मैं मैं ऐसा ही हूँ, ठीक है। तो ये डफर है, ये बात याद रखिएगा, डफरीन नहीं है। तो डफरीन ने क्या कहा था? डफर ने कहा था कि कांग्रेस केवल एक सूक्ष्म अल्पसंख्यकों का प्रतिनिधित्व करती है। डफर ने यह बात बोला था, उस समय का वायसराय था। चलो, कांग्रेस अपने पतन के लिए लड़खड़ा रही है और भारत में रहते हुए मेरी एक महान महत्वाकांक्षा है कि मैं इसे शांतिपूर्ण तरीके से समाप्त करने में मदद करूं। ये किसने कहा था? कर्जन। ये भारत का कर्जा लेके रखा हुआ था, ये कर्जा खा के कर्जन दो भागों में बांट दिया था बंगाल को। ऐसा कर्जखोर है, देख रहे हो टकले का, देखो कैसा शकल सूरत है, और भी दाढ़ी मूछ बना लिया और कैसा लग रहा है। चलो ठीक है, तिलक जी, इनका इनका सम्मान बहुत ज्यादा। ये तिलक जी हैं हमारे, तिलक जी, ठीक है, बाल गंगाधर तिलक जी। इन्होंने क्या कहा कि कांग्रेस एक भीख मांगने वाली संस्था है। ये बाल गंगाधर तिलक जी हैं, बाल गंगाधर तिलक जी। और लाला लाजपत राय, जिसको शेरे पंजाब कहा जाता था, लाला लाजपत राय कांग्रेस डफरीन के, डफरीन नहीं डफर, डफरीन के दिमाग की उपज है। ये हमारे हैं लाला लाजपत राय, जिनकी मृत्यु हो जाती है साइमन गो बैक के नारा लगाते समय लाहौर में यहाँ पे, और उसके परिणाम स्वरूप भगत सिंह सैंडर्स को गोली मार देता है कि हमारे लाला लाजपत राय को तुमने लाठी मारा तो हम तुमको गोली मार देंगे। ये बात है, यहाँ पे ध्यान देना, ठीक है। चलिए, बाल गंगाधर तिलक जी एक और बात करते हैं, कांग्रेस वर्ष में एक बार मेढक की तरह टर्राती है। तो ये तिलक जी का कहना था। आप देख लीजिए, ये हमारे राय साहब है, बाल गंगाधर तिलक जी हैं, ये डफर है और ये कर्जा खाने वाला कर्जन है। चलो ठीक है, आगे बढ़े, आगे बढ़ते हैं। और यहाँ पे हम लोग कांग्रेस के ओपिनियन यानी कि उसकी संस्था की बात कर लिए, उसकी स्थापना में हमने मिथक भी बताया कि किस तरीके से तिलक जी ने कहा कि ये डफरीन के दिमाग का उपज है और डफर का, और उसके बाद हमने पूरी कहानी बताई कि किस तरीके से पूरा आंदोलन चल रहा था, उसमें एक सीटी का काम किया, सेफ्टी वॉल्व का काम किया। फिर हमने ये भी बताया कि ए ओ ह्यूम क्या चाहता था। फिर हमने आपको पहले, दूसरे, तीसरे, चौथे सारे सम्मेलनों के चेयरपर्सन की बात बताया, फोटो भी दिखाया महान व्यक्तित्व का।
फिर हमने एनी बेसेंट, सरोजिनी नायडू का फोटो दिखा करके कहा कि ये महिलाएं हमारे अध्यक्ष रही हैं। उसके बाद कानपुर में सरोजिनी नायडू थी, ये बात हमने बताया। और भी बातें हमने बहुत सारी बताया कि कौन सबसे बार पहली बार जनगण मन कब गाया गया, और उसके बाद हमने बताया था कि पहली बार वंदे मातरम कब गाया गया। ये सारी बातें हमने आपको यहाँ पे बताने की कोशिश की है। अब हम चलते हैं नेशनल मूवमेंट से, यानी कि नेशनल मूवमेंट से यहाँ पे हम चीज़ों को शुरू करेंगे। तो आज का क्लास हम यहीं पे रोकते हैं, अगले क्लास से हम नेशनल मूवमेंट से शुरू करेंगे। और नेशनल मूवमेंट से कैसे शुरू करेंगे वो मैं आपको आज बता दूं, बहुत इंपॉर्टेंट है घोषणा है, इसको आप अच्छे तरीके से समझ लीजिएगा। अगले क्लास को लेकर के हम तारीख के हिसाब से काम करेंगे, तारीख के हिसाब से अट्ठारह सौ सत्तानवे, उन्नीस सौ पाँच, उन्नीस सौ पाँच, फिर उन्नीस सौ, <clears throat> ये थोड़ा सा हिंदी इंग्लिश है इस वजह से उन्नीस सौ पाँच, फिर उन्नीस सौ पाँच के बाद उन्नीस सौ छह आपको दिखाई देगा, उन्नीस सौ छह, उन्नीस सौ सात, उन्नीस सौ सात, मतलब इस तरीके से हम एकदम से उन्नीस सौ सैंतालीस तक पहुंच जाएंगे एक भी डेट को क्रम से। और उसमें जो भी होगा, चाहे वो क्रांतिकारी हो, चाहे उदारवादी का हो, चाहे वो महात्मा गांधी जी का हो, चाहे वो सुभाष चंद्र बोस जी का हो, चाहे वो जवाहरलाल नेहरू का हो, चाहे हम यहाँ पे बात करें रास बिहारी घोष का, चाहे हम बात करें आगा खां का और सलीमुल्लाह खां का, किसका भी बात करें, सबको हम क्रम से देखते हुए चलेंगे, किसी को नहीं छोड़ेंगे। तो अगले वीडियो में जो हम भारत के स्वतंत्रता संघर्ष के बारे में बात करेंगे वो ईयर बाय ईयर, साल बाय साल बात करेंगे। ये मेरे पढ़ाने का तरीका है, मेरे तरीके से याद रखिएगा और आपको याद हो जाएगा। इस दावे के साथ मैं आज के क्लास को रोकता हूं यहाँ पे। आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर लगाइए, एग्जाम के क्वेश्चन आपको बन रहे होंगे। और अगले क्लास में हम लोग बात करेंगे किसके बारे में, भारत के नेशनल मूवमेंट और जितने भी नेशनल मूवमेंट है सबको यहाँ पे कवर करेंगे। तो thank you, thank you very much.